खतरनाक रंग लेगी मिडिल इस्ट की जंग हिजबुल्ला ने इस्राइल के उड़ाये होश सुरंगो और रॉकेट लॉंचरों से हटाया परदा तेलवीव पर काल बनकर तूटेगी इमाद फोर इस्राइल हमास के बीच छुड़े युद्ध में हिजबुल्ला लगातार इस्राइल पर दबाव बना रहा है अपने खतरनाक ड्रोन और मिसाइलों से इस्राइली एयर स्पेस में खुश कर हमले कर रहा है हिजबुला लड़ा के लगातार इस्राइली सेना और उनकी ठ्रिकानों पर रॉफिट बरसा रहे बीते दिनों इस्राइली एरिस्ट्राइक में हिजबुला के कई कमांडर के मारे जाने से तिल मिलाय हुआ है लिबनानी समू ने इस्राइल को खतरनाक परणाम भुगतने तक की चिताबनी दे रखी है तनाव बढ़ता देख अमेरिका भी इस्राइल को लिबनान से संघर्ष ना बढ़ाने की हिदायत दे चुका है बावजुद इसके दोनों पक्ष एक दूसरे के खिलाफ मोर्चा खोले हुए है वहीं हिजबुला भी अपनी ड्रोन पावर से इस्राइल को चकमा दे चुका है उसके कई ड्रोन इस्राइली ठिकानों की रेखी कर चुके हैं दावा है कि इस्राइल पर हमले से पहले हिजबुला ने इस्राइली सिना के एहम ठिकानों की मैपिंग पूरी कर ली है वहीं लिबनान और इस्राइल में सीधे युद्ध के खत्रे के बीच हिजबुला ने अपनी ताकत फिर से नुमायना की है लिबनान की इस्लामिक प्रतिरोध ने एक वीडियो जारी कर इस्राइल समयत उसके पशिमी सहयोगियों की नींद हराम कर दी है वीडियो में हिजबुला ने लंबी अंडरग्राउंड टरनल और खतरनाक रॉकेट लंचरों के साथ एक बड़े मिसाइल कॉम्पलेक्स इमाद 4 से परदा हटाया हिजबुला ने इमाद 4 फैसिलिटी का प्रेदर्शन करते हुए 4 मिनट से जादा का एक वीडियो जारी किया है फुटेज में समो ने अपनी अंडरग्राउंड सर्विस का खुलासा किया इसमें बड़ी सुरंगों में बड़े रॉकेट लॉंचर और सेन ने उपकरण देखे गए वीडियो में लड़ाकों को सुरंगों में मोटरसाइकल चलाते हुए भी दिखाये गया है हिजबुल्ला ने दावा किया कि ये सुविदा न सिर्फ इसराइल की टोही ताकतों से छिपी है बलकि संभावित हमलों के खिलाफ भी सुरक्षा देती है वीडियो में हिजबुल्ला चीफ हसन नस्रल्ला का बयान भी सुना जा सकता है कि प्रतिरोत के रॉकेट उत्तर में किर्यट शमोनाक से लेकर दक्षड में इलियट तक पूरे फिलिस्तीन इलाके को कवर करते हैं वीडियो में मिसाइलों से लदे ट्रकों को टनल में घुसते हुए देखा जा सकता है मिसाइल ट्रक लॉंचिंग पॉइंट पर आकर तैनाद दिखते हैं दावा है कि हिजबुल्ला ने वीडियो चारी कर इस्राइल को सक्त संदेश देने की कोशिश की है हिजबुल्ला ने वीडियो के जरिये अपनी सैने ताकत का जिस तरह से प्रदर्शन किया है वो इस्राइल और उसके सहयोगी देशों के लिए जरूरी खत्रे की घंटी की तरह है इसके अलावा वीडियो में हिजबुल्ला के सैने नेता इमाद मुगनिये की तस्वीर भी दिखाई गई है जिसकी साल 2008 में सीरिया में हत्या की गई थी वहीं उनके उत्रा अधिकारी फॉट शुक्र थे जिसे इसरायल ने 30 जुलाई 2024 को बेरू तेर स्ट्राइक में धेर किया था वीडियो में हसन नसरला ये भी दावा कर रहा है कि इलाके में समू के आने के बाद से प्रतिरोत पहले से कहीं अधिक मजबूत है बताते चले कि इमाद 4 में एक अत्यादूनिक टेक्निकल सिस्टम और एक सुरक्षित संचार नेटवर्क है जो इसे बहारी दुनिया से जोड़ता है इसे मिंटों के अंदर ही लॉंचिंग की कमांड मिल जाती है अत्रिक्त सुरक्षा के मद्दे नज़र नेटवर्क के संचार को ज़ादा एंक्रिप्ट किया गया है हिजबुला के हथियारों की ख़दान में दरजन भर से जादा देखे गए जो भारी भर कम 220 और 303 कैलिवर रॉकेट को लॉंच करने का मद्दा रखते हैं हिजबुला के हालिया वीडियो पर इस्राइली मीडिया ने भी प्रतिक्रिया दी है इस्राइली मीडिया ने चिताबने देते हुए इस बात पर जोर दिया है कि हिजबुला की ओर से जारी किया गया वीडियो उसकी विशाल का अटाकतों का एक छोटा सा नमूना भर ही है इस्राइली न्यूज वेबसाइट कीपा ने कहा कि एक विशाल सुरंग के अंदर से हिजबुला ने इस्राइल को एक संदेश के साथ एक एडवांस मिसाइल सिस्टम का खुलासा करते हुए अपना साइकोलोजिकल वारचारी रखा है वहीं एक और मीडिया आउटलेट मिवस्क लाइव ने कहा हिजबुला ने लॉंच करने के लिए तयार मिसाइलों से लैस एक अंदर ग्राउंड मिसाइल शहर का खुलासा किया है फिर भी इस्राइलिस रक्षा अधिकारियों और वरिष्ट ने ताओं के अधिकरित तोर पर कोई टिपपड़ी नहीं की है ये विडियो बढ़ते शेत्री तनाव की प्रिष्ट भूमी में आया है इसका मकसद इसराइल को रोकना और अंतराश्य समुदाय पर दबाव बढ़ाना है ऐसे में हिजबूला का हाल या विडियो इसराइल को लिबनान पर हमले करने के फैसले को फिर से सोचने पर मजबूर कर सकता है